Welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाला हूं एक शानदार फुटवियर स्टॉक के बारे में जो कि एक MULTIBAGGER शेयर रह चुका है और अब इसके अंदर शानदार रिकवरी भी देखी जा रही है। काफ़ी समय से ये एक ही जोन में कंसोलिडेट हो रहा था। आप इसे अपने पोर्टफोलियो में ऐड कीजिए लॉन्ग टर्म के लिए। ये बहुत बड़ा पैसा आपको बना के दे सकता है क्योंकि ये दिग्गज स्टॉक है और कंपनी एक प्रॉफिट मेकिंग अच्छी खासी कंपनी है। तो लॉन्ग टर्म के लिए ये एक सुपर MULTIBAGGER स्टॉक है, आप इसे अपने पोर्टफोलियो में ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ दिग्गज स्टॉक जो कि फुटवियर सेक्टर को बिलोंग करता है, RELAXO FOOTWEAR की अच्छा खासा स्टॉक में तेज़ी की शुरुआत हो गई है, रिकवरी मोड पे आ चुका है। एक लंबे टाइम से ये कंसोलिडेशन जोन में था स्टॉक, एनएसई और बीएसई दोनों में ही लिस्टेड, जैसा कि आपको पता ही होगा। और आज 5 अगस्त को कैसा कारोबार हुआ ये देखते हैं। एनएसई पे करीब करीब 2.79% की तेज़ी देखी गई, सत्रह रुपये तेज है, करीब करीब पाँच सौ तीस रुपये पचासी पैसे adjusting closing price. Previous close 613, आज ये 618 पे ओपन हुआ, 634 दिन का हाई इसने बनाया, वहीं दिन का जो लो है वो 615 रुपये का है। तो एक MULTIBAGGER स्टॉक है, यदि आप इसे पोर्टफोलियो में ऐड कर रहे हैं दोस्तों 10-15 साल के लिए तो आपको बहुत बड़ा पैसा बना के देगा दोस्तों, ये दिग्गज स्टॉक है। आइए 5 अगस्त को देखते हैं अब तक इसने किस प्रकार से रिटर्न कमा के दिया अपने निवेशकों को। तो आज 5 अगस्त को बीएसई पे 2.83% तेज रहा है relaxo का स्टॉक। वहीं इसने अपने निवेशकों को एक वीक के अंदर जो रिटर्न कमा के दोस्तों दिए हैं वो दिए हैं करीब करीब फोर पॉइंट सेवन नाइन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न कमा के दिए हैं दोस्तों। वहीं एक महीने में RELAXO FOOTWEAR ने दोस्तों जो अपने निवेशकों को रिटर्न दिए 3.86% के निगेटिव रिटर्न दिए। 2020 के अंदर स्टॉक ने अपने निवेशकों को जो रिटर्न कमा के दिए वो 2.45% के पॉजिटिव रिटर्न। एक साल के अंदर स्टॉक ने निवेशकों को 44.09% के निगेटिव सॉरी पॉजिटिव रिटर्न दिए, सॉरी माफ़ कीजिएगा दोस्तों। वहीं 3 साल में स्टॉक ने अपने निवेशकों को 177% के रिटर्न दे के आपके पैसे को लगभग लगभग पौने तीन गुना कर दिया है दोस्तों। 10 साल के अंदर इसने अपने निवेशकों को दिए हैं दोस्तों शानदार और MULTIBAGGER रिटर्न, जो कि इसे कह सकते हैं आप छप्पर फाड़ रिटर्न। और लॉन्ग टर्म में ये ऐसे ही रिटर्न आगे और जाके देने वाला है दोस्तों। तो आप इसे अपने पोर्टफोलियो में हमेशा ऐड कीजिए, लॉन्ग टर्म में आपको बहुत बड़ा पैसा बना के ये स्टॉक देने वाला है, इसमें कोई भी दोस्तों दो राय नहीं है। तो 10 साल में जो रिटर्न दिया 3048% में, इस पैसा लगभग 31 गुना से ज़्यादा हो गया दोस्तों बीते 10 साल में। तो इस टाइप की कंपनी है, तो लॉन्ग टर्म के लिए जगह देंगे तो पैसा बनना तय है दोस्तों, उसमें कोई भी दिक्कत की बात कहीं नहीं है। और पैसा शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टमेंट में नहीं बन पाता है दोस्तों। तो मैं आपको ये बताऊंगा कि आप पैसा लॉन्ग टर्म के लिए लगाइए। तो आज 5 अगस्त को जो इसमें एनएसई में क्लोजिंग देखी गई 630 पर रही, वो जो वॉल्यूम ट्रेड हुए 4,64,874 अच्छे खासे वॉल्यूम होने लगे हैं इसमें। अब फेस वैल्यू स्टॉक की 1 रुपये की है, आप देख सकते हैं। वहीं बावन वीक लो इसका तीन सौ बावन रुपये का, बावन वीक हाई आठ सौ तीस रुपये का देखा गया है relaxo के स्टॉक का। तो लॉन्ग टर्म के लिए एक प्योर MULTIBAGGER पिक हो सकती है। ऐड कीजिए जब भी मौका मिले, जब भी गिरावट मिले, और अभी भी एक अच्छा प्राइस चल रहा है जहाँ पे आराम से इस स्टॉक को ऐड करना सही रहेगा दोस्तों। चौवालीस परसेंट के शानदार रिटर्न दिए एक साल में। फुटवियर सेक्टर को बिलोंग करता, मार्केट कैपिटल पंद्रह हज़ार चार सौ चार करोड़ का एक मिड कैप का स्टॉक है दोस्तों। तो आप इसे अपने पोर्टफोलियो में ऐड कीजिए, आपको बाटा से बड़ा रिटर्न ये पक्का बना के देगा, उसमें कहीं भी डाउट नहीं है। बाटा एक लार्ज कैप है, ये अभी एक मिड कैप का स्टॉक है। सॉरी, बाटा भी एक मिड कैप ही है, दोनों बराबर ही है मार्केट कैपिटल की दृष्टि से, लेकिन बाटा एक पुराना नाम है, लेकिन relaxo आपको पैसा ज़्यादा बना के देगा दोस्तों। आइए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं दोस्तों। तो जो प्रमोटर के पास होल्डिंग है दोस्तों सत्तर परसेंट से ज़्यादा है, लगभग इकहत्तर percent. F I I three point two eight percent, mutual fund की जो होल्डिंग है six point six five percent, non institutional investor उन्नीस दशमलव जीरो नौ परसेंट की इसमें स्टेक रखते हैं दोस्तों। वहीं आप इसमें relaxo के स्टॉक में जो मेजोरिटी शेयर होल्डर हैं दोस्तों वो प्रमोटर हैं, प्लस प्रमोटर होल्डिंग नन, मतलब गिरवी रखे शेयर की इसमें कोई समस्या नहीं, गिरवी का चक्कर नहीं है, कंपनी पूरी तरीके से डेट फ्री है दोस्तों। म्यूचुअल फंड की सत्रह स्कीमों ने six point six five percent की होल्डिंग रखी है, एफ आई आई की नाइन्टी टू स्कीमों ने थ्री पॉइंट टू एट परसेंट की होल्डिंग रखी है। प्रमोटर विथ हाईएस्ट होल्डर जो हैं दोस्तों वो दीप रमेश कुमार दुआ के पास तेईस दशमलव दो नौ परसेंट की दोस्तों होल्डिंग देखी जा रही है relaxo के स्टॉक में। वहीं हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर जो है वी एल एस सिक्योरिटीज़ के पास six point five five percent की होल्डिंग है। हम आप जैसे जो रिटेल निवेशक हैं वो relaxo में छः दशमलव पाँच पाँच परसेंट की होल्डिंग रखते हैं। तो लॉन्ग टर्म के लिए यदि जगह दे रहे हैं इस दिग्गज स्टॉक को तो पैसा बनना हंड्रेड परसेंट श्योर है दोस्तों।